नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, इस क्लास में हम उत्तराखंड करंट अफेयर्स 2023 पढ़ने वाले हैं। ये दोस्तों हमारी 2023 के करंट अफेयर्स की चौथी क्लास है, जिसमें सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड शामिल किए गए हैं। फ्रेंड्स, आपका अगर उत्तराखंड का कोई भी एग्जाम है तो उस एग्जाम के लिए दोस्तों ये रिवीजन क्लास इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा और आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिएगा शुरू करते हैं दोस्तों आज के अपनी इस क्लास को, जिसका पहला क्वेश्चन रहेगा,
9 नवंबर 2022 को उत्तराखंड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, तेईसवां स्थापना दिवस। 9 नवंबर 2022 को उत्तराखंड ने अपना तेईसवां स्थापना दिवस मनाया है, क्योंकि फ्रेंड्स 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड राज्य बना था और यह देश का 27वां राज्य था, ये भी आपको याद रखना है। इसी कारण 9 नवंबर को प्रत्येक वर्ष उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है कि उत्तर भारत का भौगोलिक संकेतांक में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए, पहला स्थान। उत्तर भारत का भौगोलिक संकेतांक में उत्तराखंड को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। जो दोस्तों जीआई टैग होता है तो यह 10 साल के लिए दिया जाता है, ठीक है। और जो जीआई टैग अधिनियम आया था तो यह 1999 में आया था। अगला प्रश्न है कि जयप्रकाश नौटियाल को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया, इनका संबंध किस खेल से है? तो जयप्रकाश नौटियाल का संबंध पैराशूटिंग से है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है फ्रेंड्स, जो जयप्रकाश नौटियाल हैं तो यह भारतीय पैराशूटिंग टीम के मुख्य कोच हैं और यह उत्तराखंड रुद्रप्रयाग जिले के भट्ट गांव के मूल निवासी हैं। चौथा प्रश्न है, स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022 में देहरादून नगर निगम की देश में क्या रैंक रही है? सही आंसर है ऑप्शन सी, उनहत्तरवीं रैंक। स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022 में देहरादून नगर निगम की देश में उनहत्तरवीं रैंक रही है। दोस्तों देहरादून नगर निगम यह राज्य का पहला नगर निगम है जिसे उन्नीस सौ अट्ठानवे में नगर निगम का दर्जा दिया गया है। जब उत्तराखंड राज्य बना तो उस समय दोस्तों देहरादून नगर निगम का दर्जा समाप्त कर दिया गया था और इसे दोबारा नगर निगम का दर्जा दिया गया 2003 में।
अगला प्रश्न है, इंडिया स्किल्स राष्ट्रीय प्रतियोगिता में उत्तराखंड के कितने खिलाड़ियों द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया? सही आंसर है ऑप्शन ए दो। दो खिलाड़ी हैं प्रशांत सैनी और अभिनव वर्मा। इनके द्वारा इंडिया स्किल्स राष्ट्रीय प्रतियोगिता जिसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया, तो इनके द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस ग्लेशियर में ओपन टॉप चैम्बर स्थापित किया गया है? सही आंसर है option C Gangotri glacier. Gangotri glacier यह उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर है जो उत्तरकाशी में स्थित है। इस ग्लेशियर पर दोस्तों ओपन टॉप चैम्बर स्थापित किया गया है। सातवां प्रश्न है, 2 जून 2022 को किस स्थान पर रबी कृषि महोत्सव का आयोजन किया गया? सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए झबरेड़ा। झबरेड़ा हरिद्वार में स्थित है। यहाँ पर दोस्तों रबी कृषि महोत्सव का आयोजन किया गया, ठीक है। और रबी की जो मुख्य फसलें होती हैं तो इसमें गेहूं, चना, जौ और सरसों, तो ये आपको याद रखना है कि ये रबी की मुख्य फसलें हैं, ठीक है। और झबरेड़ा में रबी कृषि महोत्सव आयोजित किया गया है, ठीक है। बात करें कि झबरेड़ा, तो यह एक विधानसभा सीट है हरिद्वार में, ठीक है, जो एससी के लिए आरक्षित है, क्योंकि दोस्तों राज्य में कुल 70 विधानसभा सीटें हैं, इसमें से 15 सीटें आरक्षित हैं, 13 सीटें एससी के लिए, ठीक है, और 2 सीटें दोस्तों एसटी के लिए आरक्षित हैं। जो 13 सीटें हैं इसमें से 3 सीटें हरिद्वार में एससी के लिए आरक्षित हैं। इनका नाम है झबरेड़ा, ज्वालापुर, भगवानपुर। अगला प्रश्न है कि आ, जून और जुलाई 2022 में उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा बारिश बागेश्वर जिले के किस स्टेशन में दर्ज की गई है? सही आंसर है ऑप्शन ए सामा। सामा बागेश्वर में स्थित है, जहां पर जून और जुलाई 2022 में उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड का पहला एम्स सैटेलाइट सेंटर कहाँ बनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए किच्छा। किच्छा उधम सिंह नगर में स्थित है, जहां पर उत्तराखंड राज्य का पहला एम्स सैटेलाइट सेंटर स्थापित किया जाएगा। राज्य का पहला एम्स है ऋषिकेश एम्स, ठीक है। और फ्रेंड्स इसकी जो स्थापना की गई तो 2012 में की गई है और इसने अपना कार्य 2014 में शुरू किया, ठीक है। और आपसे पूछा जाए कि ऋषिकेश एम्स की नींव या फिर निर्माण कार्य किस वर्ष शुरू हुआ था, तो 2004 में शुरू हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स कि 21 जुलाई को जारी नीति आयोग द्वारा भारत नवाचार सूचकांक 2021 में पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए, दूसरा स्थान। दूसरा स्थान रहा है भारत नवाचार सूचकांक 2021 में उत्तराखंड राज्य का। पहला स्थान दोस्तों मणिपुर राज्य का रहा है। ये भी आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है क्योंकि दोस्तों लगातार दो एग्जाम हुए हैं उत्तराखंड में और उन एग्जाम में दोस्तों सूचकांक पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड जैव विविधता बोर्ड में द्वारा पर्यटन विकास हेतु मंदाल घाटी का चयन किया गया, यह कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों मंदाल घाटी यह पौड़ी जनपद में स्थित है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। याद रखिएगा कि उत्तराखंड जैव विविधता बोर्ड द्वारा पर्यटन विकास हेतु मंदाल घाटी का चयन किया गया है जो पौड़ी में स्थित है। बारहवां प्रश्न है और महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि कृषि आंकड़े 2020-21 के अनुसार राज्य में सर्वाधिक किस फसल का उत्पादन किया गया? तो कृषि आंकड़े 2020-21 के अनुसार गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन किया गया है। सही आंसर है ऑप्शन डी। तेरहवां प्रश्न है, लक्ष्य सेन ने कॉमनवेल्थ गेम 2022 में कौन सा पदक जीता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन्होंने दोस्तों गोल्ड मेडल जीता है। याद रखिएगा 2022 में दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम बर्मिंघम में आयोजित किए गए थे और बैडमिंटन में दोस्तों गोल्ड मेडल जीता है लक्ष्य सेन ने। ठीक है, इन्हें दोस्तों 2022 में ही अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। इनका संबंध दोस्तों अल्मोड़ा से है, ये भी आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि 5 सितंबर 2022 को 46 शिक्षकों में से उत्तराखंड के कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए दो। तो दो टीचर्स को दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 दिया गया। 5 सितंबर को दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। इसी के अवसर पर राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 बांटे गए हैं, जिसमें से दो टीचर्स दोस्तों उत्तराखंड के भी शामिल रहे। ठीक है, और इनका नाम है प्रदीप नेगी और कुस्तुम चंद्र जोशी। अगला प्रश्न है कि हिमालय क्षेत्र का पहला स्पाइस गार्डन मसाला उद्यान कहाँ तैयार किया गया? तो यह दोस्तों रानीखेत में तैयार किया गया है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ये वाला क्वेश्चन दोस्तों पटवारी के एग्जाम में भी पूछा गया था कि जो रानीखेत का सोनी है, यहाँ पर राज्य का सॉरी हिमालय क्षेत्र का पहला स्पाइस गार्डन तैयार किया गया है।
तो ये थे दोस्तों आज के हमारे पंद्रह इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन। आज का आपका सवाल रहेगा कि राज्य में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? चमोली, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग। तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ में बताइएगा कि आज की यह क्लास आपको कैसी लगी। I hope आपको पसंद आई होगी। इस क्लास के माध्यम से दोस्तों आपके आने वाले एग्जाम का रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, आप अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर डेली आपको करंट अफेयर कराया जाता है। ठीक है, और करंट अफेयर से रिलेटेड जो जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक होते हैं तो वह भी आपको कराए जाते हैं। ठीक है, तो चलिएगा मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।